Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए क्रिएटर हैं और आपने यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोस भी डाल दी हैं, लेकिन अभी तक आपने यूट्यूब की जो i button का फीचर है, जो I card का फीचर है, उसे आपने यूज़ नहीं किया है, आपको पता ही नहीं है कि i button क्या होता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको मेरी इस वीडियो में भी टॉप राइट कॉर्नर में आपको एक आई का आइकन दिखाई दे रहा होगा, उसे ही हम i button कहते हैं और उस पर हम अपनी यूट्यूब की किसी भी वीडियो को लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के अंदर i button या I card को कैसे लगा सकते हैं, उसे कैसे ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और आपको किसी पीसी या लैपटॉप की भी ज़रूरत नहीं होगी। मैं सारा प्रोसेस आपको मोबाइल फ़ोन से ही सिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र के अंदर हमें अपने यूट्यूब चैनल को ओपन करना है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे वेब एड्रेस डालना है, वो हमें डालना है studio, studio dot YouTube dot com और उसके बाद हमें एंटर कर देना है। इससे डायरेक्ट आपका यूट्यूब स्टूडियो खुल जाता है। तो मैं इस तरीके से आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी, आपका चैनल खुल जाएगा, चैनल का डैशबोर्ड आ जाएगा। आपको भी ऐसे ही अपने चैनल को खोल लेना है, ठीक है, लॉगिन करके उसमें। उसके बाद आपको यहाँ पे लेफ़्ट साइड में आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पे ही आपको ये कंटेंट का ऑप्शन मिलता है। हमें इस वीडियो जहाँ पे आपकी सारी वीडियोस दिखाता है तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। तो इससे आपकी जो जितनी भी वीडियोस हैं चैनल की वो सारी यहाँ पे दिखाएगा, जैसे डेस्कटॉप में दिखाता है आप देख सकते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे भी शो हो रहा है, ठीक है। अब इसमें से आप जिस किसी भी वीडियो पे I card लगाना चाहते हैं उसे आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ जस्ट आपको सिखाने के लिए। मैं सबसे पहली वाली वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस पर टैप कर देता हूँ और ये इस तरीके से ओपन हो जाएगी। जैसे आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में भी ओपन होती है सेम वही से वैसे ही यहाँ पे फ़ोन में भी ओपन हो गई। उसके बाद आपको यहाँ पे इसको स्क्रॉल करना है राइट साइड में और यहाँ पे आपको नीचे आप देख सकते हैं, जूम करके मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको आई कार्ड्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। आपको इस I card वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हाँ, यहाँ पे लिखा आ रहा है selected type of card to begin. Video डालना चाहते हैं, वीडियो लगाना चाहते हैं, कोई प्लेलिस्ट लगाना चाहते हैं या चैनल लगाना चाहते हैं या कोई लिंक लगाना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं जैसे यहाँ पे कोई वीडियो लगाना चाहता हूँ तो मुझे सिंपल इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है।
ठीक है। और अपनी चैनल की जो वीडियोस हैं मेरी सारी आ गई यहाँ पे। तो हमें अपने चैनल की जो भी वीडियो मैं यहाँ पे लगाना चाहता हूँ तो उसे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैंने ये सिलेक्ट कर ली इस तरीके से, ठीक है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमें टाइमिंग डालनी है कि मैं कितने टाइम पे अपनी इस वीडियो को इस तरीके से दिखाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे टाइम डाल देता हूँ इसके अंदर। मैं इसमें जैसे एक मिनट डाल देता हूँ यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं नीचे एक मिनट पे ये इस तरीके से हाईलाइट होगी। जूम करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इस तरीके से आपकी वीडियो के ऊपर हाईलाइट होगा दूसरी वीडियो का टाइटल, ठीक है। एक मिनट आने पे जितना हम टाइम डालेंगे उतने मिनट पे वो शो होगा वहाँ पे। और या आप उस पर क्लिक करेंगे, अगर i button पे आप जब मर्जी क्लिक करेंगे तो आपको वो वीडियो वहाँ पे दिखाई देगी जो आप यहाँ पे डाल रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे वीडियो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सेव पे क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि मैं इसमें और भी प्लेलिस्ट डालूं या कोई दूसरी वीडियो डालूं तो आपको सिंपल इस कार्ड वाले आइकन पे, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप जो चाहें वो डाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है, सिलेक्ट करके। और सिंपल आपको ऊपर अब यहाँ पे सब कुछ डालने के बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो हमारा जो i button है, I card है, वो इसमें लग चुका है। और इस तरीके से आप भी अपनी वीडियोस के अंदर I card को ऐड कर सकते हैं, ठीक है, बहुत ही आसानी से, वो भी mobile से ही दो मिनट के अंदर ही। और अगर आपका कंटेंट अच्छा होगा तो लोग आपको फॉलो भी करेंगे और आपके व्यूज़ भी इंक्रीज़ होंगे इससे।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने YouTube चैनल में अपनी YouTube videos के ऊपर आप i button ऐड कर सकते हैं, उसमें I card लगा सकते हैं, जिससे आपको व्यूज़ भी ज़्यादा मिलेंगे और सब्सक्राइबर भी आपके इंक्रीज़ होंगे अगर आपका कंटेंट अच्छा होगा तो। अगर आपको फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.